प्रशासन द्वारा तमाम तरह की पाबंदियां लगाने के बाद भी मेडिकल हॉस्पिटल में प्राइवेट पैथोलॉजी के दलाल सक्रिय है। वार्ड और ओपीडी के सामने दलालों की सक्रियता देखी जा सकती है। दिन भर मरीजों के आसपास मंडराने वाले दलाल ब्लड टेस्ट सहित अन्य रिपोर्ट मरीजों तक पहुंचा रहे हैं। इस कार्य में कुछ डॉक्टर सहित कर्मचारियों की भी साठगांठ से इनकार नहीं किया जा सकता।
मेडिकल में बिना कारण घूमने वाले बाहरी लोगों को रोकने के लिए प्रवेश द्वार पर सुरक्षा गार्ड तैनात किए गए हैं। संदिग्ध लोगों से पूछताछ की जाती है। वहीं भीतर में भी सुरक्षा गार्ड तैनात है। इसके बावजूद प्राइवेट पैथोलॉजी के दलालों ने अपना अड्डा जमा रखा है। मेडिकल में पिछले कुछ दिनों से रक्त से संबंधित कुछ टेस्ट नहीं हो रहे हैं। वहीं थायराइड की टेस्ट भी नहीं होती। कुछ टेस्ट इतनी सामान्य है कि लगभग सभी मरीजों को बताई जाती है। जो टेस्ट मेडिकल में उपलब्ध नहीं है, उनके लिए दलाल अस्पताल पहुंच सेवा दे रहे हैं। डॉक्टर द्वारा टेस्ट की पर्ची थामते ही दलाल पीछे लग जाते हैं। एक या दो नहीं, बल्कि पैथोलॉजी के तीन से चार लोग इस काम में लगे रहते हैं। एक दलाल ब्लड जमा करता है और दूसरा तुरंत पैथोलॉजी के लिए निकल जाता है। इस तरह का क्रम चौबीसों घंटे जारी रहता है, लेकिन सुरक्षा रक्षकों को यह सब दिखाई नहीं देता। मेडिकल में हर जगह सीसीटीवी कैमरे लगे हैं। इसके बाद भी दलाल बड़ी ही चतुराई से अपने काम को अंजाम दे रहे हैं। बाकायदा वार्ड के भीतर मरीज के बेड तक सेवा देने वाले दलालों के बारे में प्रशासन को नर्स से लेकर डॉक्टर भी नहीं बताते। यही वजह है दलालों के हौसले बुलंद हो गए हैं। पिछले दिनों कुछ दलालों को भी पकड़ा गया था, लेकिन इस तरह की घटनाओं पर पूरी तरह अंकुश नहीं लग पाया है।